हेलो स्टूडेंट्स, सबसे पहले आपका स्वागत है ओरिजिन क्लासेस के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो के थ्रू हम आज जो UP Board का जो syllabus में चेंजेस हुआ है हम उसके बारे में बात करेंगे। अभी रिसेंटली ये खबर आई है कि जो UP Board है उसमें जो syllabus है उसमें कुछ चेंजेस किए गए हैं, कुछ चैप्टर्स जो है वो हटाए गए हैं। तो इस वीडियो में हम उसी के बारे में डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम ये समझ लेते हैं कि class 12th के chemistry सब्जेक्ट में किस तरह का बदलाव हुआ है। हेलो बच्चों, मेरा नाम गोगी सर है और मैं इस चैनल के लिए chemistry पढ़ाता हूं। तो चलिए फिर chemistry के syllabus में आखिर UP Board में क्या बदलाव हुआ है उसके बारे में बात करते हैं। तो अगर हम syllabus को लेकर के बात करें तो पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि पूरे chemistry में जो syllabus होता है वो क्या है और आखिर UP Board वाले बच्चों के लिए syllabus में से कौन-कौन सा हिस्सा हटाया गया है उसके बारे में बात करेंगे। पहले बात करते हैं बेटा syllabus में क्या है। तो अगर हम सिर्फ chemistry के syllabus के बारे में बात करें तो आमतौर पर यह syllabus होता है। syllabus का जो पहला हिस्सा है, <clears throat> फर्स्ट हाफ है, उसमें इस तरह के चैप्टर्स होते हैं जैसे कि ठोस अवस्था, विलयन, वैद्युत रसायन, रासायनिक बलगतिकी, पृष्ठ सतह रसायन, तत्वों का निष्कर्षण, पी ब्लॉक के तत्व, डी एंड एफ ब्लॉक। इसके अलावा इसके अलावा सेकेंड हाफ में आप जाएंगे तो कुछ इस प्रकार के चैप्टर्स होते हैं: उपसहसंयोजी यौगिक, haloalkane, haloarenes, alcohol, phenol ether, aldehyde, ketone, amine, biomolecule, बहुलक और chemistry इन एवरीडे लाइफ। तो ये कुछ ऐसे चैप्टर हैं जो आमतौर पर chemistry के syllabus में होते हैं class 12th का। लेकिन UP Board में कुछ चैप्टर्स हटाए गए हैं। अगर हम तुलना करें तो सारे जो स्टेट बोर्ड हैं उनका syllabus लगभग एक जैसा है, पर अभी कोविड के बाद कोविड के बाद जो सीबीएसई का syllabus है उसमें NCERT में कुछ चैप्टर्स हटाए गए हैं और UP Board में भी उसी syllabus को लगभग फॉलो किया जा रहा है। तो NCERT से जो चैप्टर्स हटे हैं लगभग वही चैप्टर UP Board के syllabus से भी हटा है। लेकिन एक बात क्लियर कर दें कि हम हमारे चैनल के थ्रू सभी चैप्टर्स को पढ़ाएंगे, क्योंकि हमारा जो चैनल है बेटा उसको सभी राज्यों के बच्चे देखते हैं, तो उनके syllabus से ये चैप्टर्स नहीं हटे हैं। तो याद रखिएगा जो चैप्टर हट गए हैं हम उनको भी पढ़ाएंगे, बस UP Board के जो बच्चे हैं उनको इन चैप्टर्स को चाहे तो वो नेग्लेक्ट कर सकते हैं, पर बोर्ड एग्जाम तक, सिर्फ बोर्ड एग्जाम तक। क्योंकि याद रखिए बेटा, भले ही कुछ चैप्टर आपके syllabus से हटाए गए हैं, पर अगर आप आगे चल के कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम देंगे तो आपको ये चैप्टर पढ़ना ही पड़ेगा। तो शुरुआत में हम क्या करेंगे, जब syllabus हमारे आगे बढ़ेगा तो जब जब वो चैप्टर आएगा जो UP Board से हटा है तो वहां पर UP Board के जो बच्चे हैं वे चाहे तो उस चैप्टर को स्किप कर सकते हैं या नेग्लेक्ट कर सकते हैं। पर मैं अपना व्यक्तिगत राय दूंगा कि मुझे लगता है आपको उस चैप्टर को भी पढ़ लेना चाहिए जो आपके syllabus से हटा है। भले ही बोर्ड एग्जाम से पहले उन चैप्टर्स को कुछ समय के लिए थोड़ा सा साइड कर दीजिएगा, पर बोर्ड एग्जाम के तुरंत बाद जब आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बैठेंगे तो ये सब चैप्टर जो है वो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। तो चलिए फिर पहले ये देख लेते हैं कि UP Board से कौन-कौन से चैप्टर्स इस साल के लिए हटाए गए हैं, सत्र 23-24 के लिए हटाए गए हैं। तो बेटा <clears throat> यहां पर यहां पर अगर मैं syllabus की बात करूं तो जो फर्स्ट हाफ है, यहां देखेंगे जो फर्स्ट हाफ है इसमें से, फर्स्ट हाफ है इसमें से आ, <clears throat> जो ठोस अवस्था है ये UP Board से हटा दिया गया है। इसके अलावा <clears throat> इसके अलावा पृष्ठ रसायन आपके syllabus से हटा दिया गया है, ये जो आप देख पा रहे हैं ये जो चैप्टर है इसको हटाया गया है। इसके अलावा तत्वों का निष्कर्षण ये चैप्टर भी UP Board से हटा दिया गया है। तो फर्स्ट बुक यानी कि फर्स्ट हाफ में ये चैप्टर्स आपको नहीं देखने को मिलेंगे। इसके अलावा एक बहुत बड़ा चैप्टर है पी ब्लॉक एलिमेंट। मुझे नहीं पता ऐसा क्यों किया गया है, <clears throat> मुझे नहीं पता कि इन चैप्टर्स को क्यों हटाया गया, जबकि बेटा ठोस अवस्था और ये जो पी ब्लॉक है ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ये फिजिकल chemistry का और ये इनऑर्गेनिक का। पर याद रखिएगा भले ही बोर्ड एग्जाम से पहले आप इन चैप्टर्स को नेग्लेक्ट कर देना क्योंकि आपके syllabus में नहीं है, पर मैं चाहूंगा कि जब हम इस चैप्टर को पढ़ाएंगे तो आप उस क्लास को जरूर अटेंड करें। तो UP Board में फर्स्ट हाफ में chemistry के इन सब चैप्टर्स को हटाए गए हैं। इसके अलावा अगर हम सेकेंड हाफ में चले जाएं, अगर हम सेकेंड हाफ में चले जाएं तो अब आपको ये सब चैप्टर जो है वो आपको आपके syllabus में दिखाई नहीं देंगे। जैसे कि <clears throat> जैसे कि बहुलक, ये चैप्टर आपको दिखाई नहीं देगा। इसके अलावा दैनिक जीवन में रसायन का क्या उपयोग है, ये चैप्टर भी आपको दिखाई नहीं देगा। तो ये जो दो चैप्टर है ये सेकेंड हाफ से हटाए गए हैं। तो बेटा अभी मैंने UP Board वाले बच्चों के लिए ये तो बता दिया कि आपके class 12th के chemistry <clears throat> chemistry में से कौन कौन सा चैप्टर हटा है, पर मैं रिक्वेस्ट करूंगा जब भी ये चैप्टर हमारे चैनल के थ्रू आपको पढ़ाया जाएगा आप इन चैप्टर्स को जरूर एक बार पढ़ लें, ताकि आगे चल के जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं उनमें आप बेहतर परफॉर्म कर सके। अगर मैं इन, इस syllabus को आ, आपको जो <clears throat> जो आधिकारिक तौर पर syllabus जो है जो हमारे सामने आया है वो मैं आपके सामने एक बार डिस्प्ले कर देता हूं बेटा। तो ये देखिए, ये syllabus ये आपके सामने मैंने डिस्प्ले किया हुआ है। ये UP Board वाले बच्चों के लिए ये जो syllabus है वो दिया गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर कौन सा चैप्टर है बेटा, विलयन, सीधा विलयन स्टार्ट हो रहा है, ठोस अवस्था हटा दिया गया है। इसके अलावा हेलोएल्केन हेलोएरिन, इसके अलावा वैद्युत रसायन, आगे बढ़ते हैं अल्कोहल फिनॉल ईथर, रासायनिक बल गतिकी, एल्डिहाइड कीटोन, डीएफ, सहसंयोजी यौगिक, जैव अणु। तो देखिए ये सब चैप्टर जो है ये आप देख पा रहे हैं, ये सब जो चैप्टर हैं ये आपको पढ़ना है, और वे सारे चैप्टर जो हटा दिए गए हैं जो मैंने अभी कुछ देर पहले आपके सामने डिस्कस किया था। तो इस वीडियो के थ्रू हम मैं बस ये बताना चाहता हूं कि UP Board के जो बच्चे हैं उनको कौन-कौन से चैप्टर्स को नहीं पढ़ना है। तो चलिए फिर बेटा हम जब syllabus को आगे बढ़ाएंगे तो आपको तय करना है कि जो चैप्टर syllabus से हटाए गए हैं उनको आपको पढ़ना है या नहीं पढ़ना है। पर अगर आप मेरा राय मानेंगे तो मैं कहूंगा आपको पढ़ लेना चाहिए, भले ही बोर्ड एग्जाम के तुरंत पहले आप उन चैप्टर्स को कुछ देर के लिए साइड में कर दीजिएगा, पर बोर्ड एग्जाम के तुरंत बाद ये चैप्टर सब आपके काम आने वाले हैं। तो हम पूरा पूरा syllabus करेंगे। UP Board वाले बच्चे चाहे तो कुछ चैप्टर्स जो उनके syllabus में हटाए गए हैं उनको छोड़ सकते हैं। तो चलिए फिर इस लेक्चर वीडियो के थ्रू बस मैं ये बताना चाहता था कि UP Board के जो बच्चे हैं उनका chemistry का सत्र 23-24 में क्या उनको पढ़ना होगा।